अस्सलाम वालेकुम। जिसे देखते ही नहीं, देखते ही नहीं, जिसका नाम सुनते ही मुंह पे पानी आ जाए, वही डिश आज हम बनाएंगे। समझ गए आप? नहीं समझे तो समझ जाए। hari mirch qeema बना रहे हैं भाई। ईद उल फितर तो जा चुकी है, अभी कुछ टाइम बाद Eid ul adha आ जाएगी, पता भी नहीं चलेगा। तो अभी से recipes नोट डाउन करके रख लें कि आपने क्या क्या बनाना है। तो बीफ का hari mirch qeema बनाएंगे, बहुत ही बेसिक से मसालों से ये बनता है और ज़्यादा Masaly भी इसमें नहीं जाते और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। तो रेसिपी स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले हदीस देख लेते हैं। मज़ेदार सा hari mirch qeema बनाने के लिए एक बर्तन में पहले आप Tail डाल दें। Tail डालने के बाद इसमें स्लाइस कट की हुई Pyaz डाल दें और Ingredients क्वांटिटी आपको सारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आ, Pyaz को आप Oil में हल्का सा फ्राई करें, इसका कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं करना है, बस हल्का सा ही हमने इसको फ्राई करना है। थोड़ी सी ये बस सॉफ्ट हो जाए तो उसमें हमने क्या करना है, बीच से कट की हुई hari मिर्चें इसमें डालनी है और Pyaz और Tail के साथ इन hari मिर्चों को भी हमने फ्राई करना है ताकि Tail में hari मिर्चों की अच्छी सी खुशबू फैल जाए। hari mirch qeema है ना भाई, तो hari mirch का फ्लेवर तो पहले है ना। अब ये Tail में hari mirch की अच्छी सी खुशबू आ जाएगी तो हमने क्या करना है, ये हल्का सा बस सॉफ्ट हो हमारी Pyaz और hari mirch, तो हमने धो के साफ़ करके जो साइड में Keema रखा हुआ था वो इसमें डालना है। अच्छा, मैंने चर्बी वाला Keema लिया, इसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा होता है। अगर आप चाहें तो फैटलेस भी Keema आप ले सकते हैं अगर आप चाहें तो। और साथ ही Adrak Lehsan paste इसमें डाल देंगे और साथ ही Namak डालेंगे। अब इन चीज़ों को हम अच्छे से भूनेंगे, फ्राई करेंगे ताकि Adrak लहसुन की रो स्मेल, कच्चापन बिल्कुल ख़त्म हो जाए और हमारा Keema भी साथ ही इसी में भुन जाएगा। इसका कलर चेंज करना है, कीमे का कलर जब चेंज हो जाए, वाइट हो जाए, तब हमने आगे का प्रोसीजर स्टार्ट करना है। अभी हमारा Keema भी पानी छोड़ेगा, बहुत रिलीज़ करेगा। अभी आप देखिएगा, इसको थोड़ा सा फ्राई करेंगे तो Keema खुद ब खुद पानी छोड़ना शुरू कर देगा। इसमें पानी होता है, ये देखिए कितना सारा पानी ही पानी कर दिया कीमे ने। तो अब हमने क्या करना है, इसको इस वक्त भूनना नहीं है, इसका पानी ड्राई करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब हमने क्या करना है, हमारे नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलना है। उसके लिए मैंने क्या किया है, उसके लिए मैंने लिए हैं भाई Tamatar। Tamatar आप बीच से कट कर लें, मैंने यहाँ पे बीच से कट किए हुए हैं बस Tamatar। अगर आप चाहें तो चॉप भी कर सकते हैं Tamatar, मैंने बस बीच से कट करके और इस तरह से कीमे के ऊपर रख दिए Tamatar। बाद में जब ये Tamatar सॉफ्ट हो जाएंगे तो मैं इनको मैश कर लूँगी। अब साथ ही इसमें Dahi डाल देंगे। Dahi डालने के बाद इसमें Masaly डालेंगे। अच्छा, Dahi जब आप डालें तो फ्लेम आप लो ही रखिएगा। इसके बाद हम पिसी हुई Kali Mirch डालेंगे और साथ ही पिसा हुआ Zeera powder डालेंगे। बस ये दो ही Masaly अभी हम डालेंगे, उसके अलावा कोई और मसाला नहीं डालेंगे। Namak हमने पहले डाल दिया। अब इस टाइम हमने ज़ीरा और पिसी हुई Kali Mirch का पाउडर डाला है। इन सबको हम मिक्स करेंगे। इसमें थोड़ा सा पानी हम शामिल करेंगे ताकि हमारा Keema जो है वो अच्छे से गल जाए। इसके बाद हम इसको कवर करके लो फ्लेम पे तकरीबन 10 से 15 मिनट पकाएंगे। जब तक पकाएंगे तब तक हमारा Keema बिल्कुल गल ना जाए, जब तक हमने कवर करके इसको पकाना है। और अगर रेसिपी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक कर दें, चैनल पर नए Subscribe नहीं किया है तो Subscribe भी कर दें। तो इसको कवर करके हम पकाते हैं। उसके बाद जब हमारा Keema बिल्कुल डन हो जाएगा, गल जाएगा, तब इसका कवर हटाएंगे। और कवर हटाने के बाद ये देखें कितना पानी है और हमारे Tamatar बिल्कुल सॉफ्ट हो गए।
अब अगर आप चाहें तो चिमटे से टमाटर के जो छिलके हैं वो निकाल लीजिएगा, मैंने नहीं निकाले, मैंने इसको अभी मैश करना शुरू कर दिया। टमाटर मैंने अच्छे से मैश कर लिए। अब इस कीमे को हम अच्छा सा भुनेंगे, इतना भुनेंगे कि जो आपको पानी दिख रहा है ये सारा पानी ड्राई हो जाएगा, इसको ऑयल सेपरेट हो जाएगा। आपने हाई फ्लेम पे इसको भुनना है ताकि ऑयल सेपरेट हो जाए, पानी पूरा ड्राई हो जाए। उसके बाद हम आगे के प्रोसीजर की तरफ चलेंगे। ये देखें हमारा पानी बिल्कुल ड्राई हो चुका है, इसका ऑयल देख लें, ये मैं आपको ऑयल दिखा दूँ, देखिए ऑयल बिल्कुल सेपरेट हो गया है, पानी बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। तो हमने क्या करना है कि हरी मिर्चें रफली चॉप करनी है, बिल्कुल चॉप नहीं करनी है, रफली बस मोटी मोटी सी चॉप करनी है और इसमें डालनी है। हरी मिर्च का फ्लेवर बहुत बेसिक है, क्योंकि हरी मिर्च कीमा है तो हरी मिर्च समझ लें इसमें मेन किरदार अपना <laughs> अदा करेगा। तो हमने हरी मिर्च डालनी है इसमें, आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग आप डालिएगा। हम थोड़ा स्पाइसी ज़्यादा खाते हैं तो आप जितना स्पाइसी खाते हैं उस हिसाब से मिर्ची Masaly आप रखिएगा। इसके बाद हम इसमें पिसा हुआ Garam Masala डालेंगे और इसको मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद क्या करना है, इसका फ्लेम बिल्कुल ऑफ़ कर देना है। ये गर्म ही है अभी, इसको हमने कवर करके तकरीबन पाँच मिनट छोड़ देना है। फ्लेम बिल्कुल ऑफ़ है, ऑन नहीं रखनी है आपने, ताकि अभी गर्म है ना ये Keema, तो स्टीम में ये अच्छे से पाँच मिनट हरी मिर्च और Garam Masala की खुशबू पूरे कीमे में फैल जाएगी। और ये देखें आपके सामने हमारा Keema तैयार है। अच्छा, इसकी Garnishing k Liye आप जूलियन कट की हुई अदरक और चॉप किया हुआ धनिया डाल लीजिएगा। मेरे पास तो ये दोनों चीज़ें ही नहीं थी तो मैंने दोनों चीज़ें छोड़ दी, आप ज़रूर डालिएगा। अगर आप चाहें तो नींबू भी ऊपर से स्क्वीज़ करके खा सकते हैं, बड़ा मज़ेदार टेस्ट लगेगा। अच्छा, पराठे के साथ इस कीमे को आप लाजमी खाइएगा, इसका टेस्ट चार पाँच गुना बढ़ जाएगा। और रेसिपी अच्छी लगी लाइक शेयर Subscribe. मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग रेसिपी में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।